गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूं सुखदेव कंबोज और आपके अपने चैनल study shot में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज दोस्तों बात करेंगे मूल अधिकारों के बारे में। मूल अधिकारों को बहुत ही शार्ट ट्रिक से हम, बहुत ही ईजी तरीके से हम याद करेंगे, विद अनुच्छेद आपको पता लग जाएगा। और मूल अधिकारों की अगर मैं बात करूं तो आपको इतना सा पता होना चाहिए कि मूल अधिकारों का जिक्र जो है वो हमारे भाग तीन के अंदर है और अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस के बीच में है। ठीक है, इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। इसमें बारह और तेरह को छोड़ देना है आपको, क्योंकि मूल अधिकार हमारे मूल संविधान के अंदर कितने मूल अधिकार थे? सात थे, लेकिन इसके बाद एक कम हो गया, वो अब रह गए कितने? छः। तो छः की बात करेंगे, छः मूल अधिकार कौन-कौन से अनुच्छेद के अंदर है, किस प्रकार से हम याद कर पाएंगे। तो ट्रिक है हमारी सम तंत्र शोधा शिक्षा उपचार। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है, सम तंत्र शोधा शिक्षा उपचार। और इसके साथ आपको एक नंबर याद रखना है, वो नंबर आपका क्या कहता है, एक से लेकर के पाँच को डायल कीजिए, उसके बाद four two four two dial कीजिए, एक से लेकर के पाँच तक डायल कीजिए, फिर four two four two dial कीजिए। अब इससे इतनी सी बात से आपको सारे के सारे मूल अधिकार प्लस उनके अनुच्छेद याद हो गए। कैसे याद हो गए, चलिए बात करते हैं। पहले हम मूल अधिकारों को लिखते हैं, तो सम से क्या बन जाएगा, पहला हमारा मूल अधिकार बनेगा समानता का अधिकार। क्या बनेगा? समानता का अधिकार। कई बुक्स में आपको समता का अधिकार भी मिल जाएगा, एक ही बात होती है, समानता का अधिकार और समता का अधिकार। अब दूसरे नंबर पे आते हैं, तो दूसरा नंबर आपका क्या कहता है, तंत्र से बनेगा स्वतंत्रता का अधिकार। क्या बनेगा? स्वतंत्रता का अधिकार का अधिकार। इसके साथ साथ हमने जो नंबर अलॉट करना है, इसके साथ साथ ये पाँच है, तो पाँच हमने किसको अलॉट करना है, इसी को अलॉट करना है पहले वाले को। चार हमने अलॉट कर दिया किसको, नेक्स्ट वाले को। अब आगे बात करेंगे, ये भी हो गया, सम भी हो गया, तंत्र भी हो गया। अब बात करेंगे शो से बात करेंगे। शो से क्या हो जाएगा, शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्या बन जाएगा दोस्तों, शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। ये बात हो गई। अगला नंबर हमने क्या अलॉट करना है, पाँच कर दिया, चार कर दिया, अब दो को करना है, तो आप इसको दो नंबर दे दीजिए। अब आगे बात करेंगे चार नंबर पे। चार नंबर पे आ जाएगा हमारा धा। धा से बनेगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार का अधिकार। ये बात हो गई। अगला नंबर हमने क्या देना है, चार देना है फिर से, तो हम यहाँ पे चार नंबर लिख देंगे। ठीक है, इसके बाद अगला ये भी हो गया, शो भी हो गया, धा भी हो गया। अब आ गया शिक्षा। तो शिक्षा से क्या बनेगा दोस्तों, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार। क्या बनेगा, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, संस्कृति का अधिकार। ये बात हो गई।
अब चार नंबर हम दे चुके हैं, अगला क्या है, दो नंबर है, तो हमने दो नंबर इसको अलॉट कर देना है। किस प्रकार से अनुच्छेद आएंगे अभी आपको पता लग जाएगा। अब छः नंबर पे हमारा लास्ट क्या रह गया, शिक्षा भी आ गया, उपचार से क्या बनेगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। क्या बनेगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, उपचारों का अधिकार। इतनी बात आपको याद रखनी है। और लास्ट नंबर हमको अलॉट कर देना है, इसका क्या बचा है हमारे पास, एक बचा है, तो एक यहाँ पे इसको दे देना है। तो हमने अभी तक क्या देखा कि समतंत्र शोधा शिक्षा उपचार, एक नंबर हमने याद किया, एक से लेकर के पाँच डायल करो, फिर four two four two dial कीजिए। अब लाइन वाइज ऐसे ही लिखना है आपको, समानता का अधिकार, तंत्र से बनेगा स्वतंत्रता का अधिकार, शो से बना शोषण के विरुद्ध अधिकार, धा से बना धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शिक्षा से बना शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, जबकि उपचार से क्या बना, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इसी क्रम में हमने इसको नंबर दे दिए इस तरीके से। अब आप इसकी एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत ईजी हो जाएगा याद करना, और वहाँ पे आपको सिर्फ ये लाइन याद करके जानी है, आपको सारा का सारा जो है याद आ जाएगा। कैसे, समानता का अधिकार हमने दिया पाँच नंबर। अब आपको पता है कि जैसे मैंने बताया कि मूल अधिकार हमारे चौदह से लेकर के कहाँ तक हैं, बत्तीस तक हैं। जो हमारे मेन मूल अधिकार जो छः हैं वो चौदह से लेकर के बत्तीस तक इनका जिक्र है, ठीक है। वैसे अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मूल अधिकारों का जिक्र कहाँ तक है, तो बारह से लेकर के पैंतीस तक जो अनुच्छेद हैं वो सारे के सारे मूल अधिकारों से संबंधित हैं, ठीक है, भाग तीन के अंदर आते हैं। लेकिन जो हमारे छः मूल अधिकार वर्णित हैं वो चौदह से लेकर के बत्तीस तक हैं। चलिए शुरू करते हैं कि समानता का अधिकार चौदह से ही शुरू होगा, तो चौदह से हमने शुरू कर दिया। चौदह से पाँच गिनती आपको गिननी है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। तो हम अठारह तक पहुँचे, पाँच नंबर, तो चौदह से लेकर अठारह तक किसका जिक्र हो गया, समानतिक, समानता का अधिकार, तो चौदह से अट्ठारह। अब आगे अट्ठारह से आगे क्या आता है, उन्नीस आता है, तो उन्नीस से आपको चार गिनना है, विद उन्नीस भी गिनना है साथ में, उन्नीस, बीस, इक्कीस और बाईस। तो उन्नीस से लेकर के बाईस तक किसका जिक्र आ गया, स्वतंत्रता का अधिकार का जिक्र आ गया। अब आगे बात करेंगे शोषण के विरुद्ध अधिकार, यहाँ पे दो नंबर है, तो बाईस के आगे क्या आ जाएगा, तेईस और चौबीस आ जाएगा। तो दो नंबर है तो दो नंबर हम इसके अकॉर्डिंग चलेंगे। फिर आगे आया धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, तो चौबीस के बाद क्या आएगा, पच्चीस से शुरू होगा, और पच्चीस से गिनिए पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस। तो पच्चीस से अट्ठाईस किसका जिक्र आ जाएगा, अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस किसका है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। अब आगे बात करेंगे शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, यहाँ पे आपको दो नंबर है, तो अट्ठाईस के बाद क्या आ जाएगा, उनतीस और तीस, ये बात आ गई। अब आपको लास्ट में बस एक ही बात ध्यान रखनी है कि हमारे, जैसे कि मैंने बताया कि हमारे संविधान में, मूल संविधान में कितने थे, सात थे, अब कितने मूल अधिकार हो गए, छः हो गए। तो जो एक हटाया गया है वो किसके अंदर वर्णित था, अनुच्छेद इकतीस में वर्णित था, इसलिए इकतीस वाला समाप्ति हो गया। तो अब आपको लास्ट जो देना है नंबर वो तीस के बाद इकतीस नहीं देंगे, सीधा देंगे बत्तीस। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है, बाकी आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। सिंपल आप एक लाइन याद कीजिए, समतंत्र शोधा शिक्षा उपचार।
एक से पाँच, फोर टू फोर टू। अब आपके पास क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन कैसे भी आ गया, शोषण के विरुद्ध अधिकार का जिक्र निम्न में से किस अनुच्छेद के अंदर है। तो अगर आपको यहाँ पे ये लाइन याद है, समतंत्र शोधा, शोधा शोषण के विरुद्ध अधिकार यानी तीन नंबर पे आ रहा है और इधर से नंबर भी इसको कितना मिल रहा है, दो मिल रहा है। तो दो नंबर के हिसाब से आप चौदह से गिनती करेंगे तो आपको तेईस और चौबीस मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप फटाफट से दो तीन बार इसकी प्रैक्टिस करोगे तो आपको ईजिली ही याद हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये शार्ट ट्रिक जो है ईजी लगी होगी और आसान है याद करने में। आप इसकी दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए, आपको एक आधा नंबर ये ज़रूर दिला के जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।